हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Equivalent conductivity. जिस तरह मोलर conductivity होता है उसी तरह क्या होता है, Equivalent conductivity. इससे पहले वाले वीडियो में हम क्या देखे, फर्स्ट वीडियो में हम डिस्कस किए थे कंडक्टेंस और क्या डिस्कस किए थे, conductivity. उसके बाद वाला जो वीडियो है, सेकेंड वीडियो में हम डिस्कस किए थे मोलर conductivity. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या, Equivalent conductivity. तो Equivalent conductivity क्या होता है, तो इसको हम डिस्कस करते हैं। तो क्या होता है, जिस तरह मोलर conductivity होता है उसी तरह Equivalent conductivity होता है। The conductance due to all ion furnished by 1 gram equivalent of electrolyte in its solution. एक सॉल्यूशन में क्या है, 1 ग्राम इक्विवेलेंट इलेक्ट्रोलाइट है, उसका जो कंडक्टेंस होगा उसी को हम क्या बोलते हैं, Equivalent conductivity. तो 1 ग्राम इक्विवेलेंट का जो कंडक्टेंस होगा उसी को क्या बोलते हैं, Equivalent conductivity. तो let 1 gram equivalent of an electrolyte be dissolve in V centimetre cube of solution. V centimetre cube solution में क्या है, 1 ग्राम इक्विवेलेंट इलेक्ट्रोलाइट क्या है, डिजॉल्व है। तो हमको पता है जो conductance of 1 centimetre cube of electrolyte, conductance of 1 centimetre cube of solution, 1 centimetre cube of solution का जो कंडक्टेंस होगा, conductance of 1 centimetre cube of solution को क्या बोलते हैं, कप्पा या स्पेसिफिक कंडक्टेंस बोलते हैं, या फिर इसको conductivity बोलते हैं। तो कप्पा क्या होता है, 1 सेंटीमीटर क्यूब का जो कंडक्टेंस होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, कप्पा। तो conductance of V centimetre cube of solution, V centimetre cube of solution का जो कंडक्टेंस होगा उसको क्या बोले, कप्पा इंटू we. तो इसको हम conductivity को क्या लिख सकते हैं, कप्पा इंटू we. तो यहाँ पे जो वी है, वी क्या है, volume of the solution in centimetre cube containing 1 gram equivalent. एक वॉल्यूम किसका है, वी वॉल्यूम में 1 ग्राम इक्विवेलेंट क्या है, इलेक्ट्रोलाइट है। इसका वॉल्यूम को हम क्या बोलते हैं, वी। कप्पा क्या है, conductivity ऑफ इलेक्ट्रोलाइट। यहाँ पे जो कप्पा है वो क्या है, conductivity of electrolyte. Unit of, unit of, unit of equivalent conductivity, इसका यूनिट हम डिस्कस कर रहे हैं। तो इसका जो यूनिट, इसका फॉर्मूला क्या होता है, कप्पा इंटू we. क्या होता है इसका फॉर्मूला, कप्पा इंटू we. यहाँ पे कप्पा का यूनिट क्या होता है, siemens centimetre inverse into V क्या है, वी वॉल्यूम क्या लिख सकते हैं, तो वॉल्यूम क्या लिख सकते हैं, सेंटीमीटर क्यूब। वॉल्यूम क्या है, सेंटीमीटर क्यूब, और पर इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट इनवर्स। तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर इक्वि पर इक्विवेलेंट, क्या होगा? पर इक्विवेलेंट। ये क्या हो गया? Unit of equivalent conductivity. Equivalent conductivity का यूनिट क्या होगा? साइमन सेंटीमीटर पर इक्विवेलेंट। अगर ये एसआई यूनिट इसका पूछे तो एसआई यूनिट क्या होगा? Siemen metre square equivalent per equivalent. क्या लिखेंगे? Siemen metre square per equivalent, SI unit. अगर इसका कन्वर्जन हम देखें तो बहुत इंपॉर्टेंट कन्वर्जन है, क्या है? One siemen, siemen metre square per equivalent equal to क्या लिख सकते हैं? Ten to power four centimetre square per equivalent. ये क्या है? इंपॉर्टेंट रिलेशन है, ये यूज करना पड़ता है कभी-कभी जब आपको साइमन मीटर इक्विवेलेंट को किस पर इक्विवेलेंट को किसमें चेंज करना हो, centimetre, siemen centimetre per equivalent. Siemen, siemen metre square per equivalent को आपको चेंज करना हो साइमन सेंटीमीटर पर इक्विवेलेंट, तो यह एक कन्वर्जन है। टेन टू पावर फोर से हमको मल्टीप्लाई करना होगा, कितना से मल्टीप्लाई करना होगा? टेन टू पावर फोर से। Normality of the solution of electrolyte be n gram equivalent per litre, it means, इसका मतलब क्या, n ग्राम इक्विवेलेंट प्रेजेंट कितना में, कितना वॉल्यूम में प्रेजेंट है? N gram equivalent of electrolyte, n gram equivalent of electrolyte thousand centimetre cube of solution में प्रेजेंट है। थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब सॉल्यूशन में वन एन ग्राम इक्विवेलेंट प्रेजेंट है। तो one gram equivalent of electrolyte कितना में प्रेजेंट होगा? तो thousand by N, thousand by N में क्या प्रेजेंट होगा? वन ग्राम इक्विवेलेंट। तो हम मोलर equivalent conductivity को हम क्या लिख सकते हैं? तो क्या लिख सकते हैं यहाँ पे Equivalent conductivity को क्या लिख सकते हैं? कप्पा इंटू वी। तो यहाँ पे जो वॉल्यूम हम पुट करेंगे, ये वाला हम वॉल्यूम पुट करेंगे, क्या? Thousand by N, thousand by N यहाँ पे पुट करेंगे तो ये मेरा क्या आ जाएगा? Equivalent conductivity का एक फॉर्मूला। और जो Equivalent conductivity है ये इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। इंटेंसिव प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? ये अमाउंट ऑफ सब्सटेंस पे डिपेंड नहीं करता है। इंटेंसिव प्रॉपर्टी का मतलब होता है जो कि भी अमाउंट ऑफ सब्सटेंस पे डिपेंड नहीं करता है।